हेलो थ्री फैमिली, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो, अगर आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो किसी ने लाइव में कहा था कि यूपीआईडी को डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर देना, तो मैंने उसे डिस्क्रिप्शन पे मेंशन कर दिया है। जिसका सुपर चैट नहीं हो रहा वो डायरेक्ट कर सकता है, ओके। तो चलो अब ज़्यादा बकवास नहीं करेंगे, सीधा ही नोवेल को एक्सप्लेन करेंगे। और पिछली नोवेल की स्टार्टिंग में हमने देखा था कि वहाँ पे धड़ाधड़ फाइट हो रही होती है और केवल जोयान ही अपनी पिल को रिफाइन कर पाया था। साथ ही हमने देखा था नीदरलैंड रियलम से दो लोग वहाँ पे पहुंचे थे जिन्होंने वहाँ पे फाइट स्टार्ट कर दी थी, लेकिन उन्हें रोकने के लिए एल्केमिस्ट एसोसिएशन के पास्ट के चेयरमैन आते हैं और साथ ही स्पिरिट स्काई सिटी के सिटी लॉर्ड आते हैं, क्योंकि वो दोनों लोग भी हेवनली सावरेन लेवल पर पहुंच गए थे। जिसके बाद हमने देखा था कि उनके बीच में काफी ज्यादा फाइट होती है और हाओतान आई मीन होताओ ली जुआन को लेकर भागता है, लेकिन गुइडियाओ उसे पकड़ लेता है। इसके कारण वो अपने आप को सेल्फ डिस्ट्रैक्शन करने के लिए अपनी डुइक्यू का यूज करता है, लेकिन गुइडियाओ तुरंत ही स्माइल करते हुए एक स्पेस को क्रैक करता है और उसे उस स्पेस के अंदर घुसेड़ कर उस स्पेस को कोलैप्स करा देता है, जिससे उसकी डेथ हो जाती है और आसपास कुछ भी नहीं होता। जिसके बाद गुडियाओ ने स्माइल करते हुए हांग जुआन को टारगेट किया था, जो कि लुई जियाओ को लेकर भाग रहा था, और यह एपिसोड मैंने वहीं पर एंड किया था। तो ये वाला एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। तो एपिसोड की स्टार्टिंग में बू जीटियान तुरंत ही कहते हैं, स्पेशियल एनर्जी, मुझे बिल्कुल भी विश्वास नहीं कि आपने इस एनर्जी को इतनी अच्छी तरीके से मास्टर कर लिया है। इस टाइम पे गुई डियाओ के अटैक को देखकर तो वो भी काफी ज्यादा शौक होता है, यहाँ तक कि वो हेवनली सावरेन लेवल के वॉरियर के अटैक को भी तोड़ने में कैपेबल था। I mean heavenly sovereign level के वॉरियर होते हुए उसने जो पावर शो करके दिखाई थी वो काफी ज्यादा खतरनाक थी। हालांकि वो बात कर ही रहा होता है, लेकिन तभी वो ब्लैक डेमन बर्ड एक बार फिर से बू जीटियान की तरफ बढ़ती है। तभी बू जीटियान भी स्माइल करते हुए कहते हैं, मैं एक रिस्पेक्टेड स्पिरिट हेवन मेंशन का मेंशन मास्टर हूँ, मैं आप जैसे बीस्ट के साथ भी फाइट नहीं कर सकता क्या? और इसके बाद वो जल्दी से अपने दोनों हाथों से एक फॉर्मेशन को बनाते हैं और उनके हाथों में तुरंत ही एक चकाचौंध करने वाला लाइटिंग वॉर्टेक्स घूमने लगता है। दूसरी तरफ वो ब्लैक बर्ड जब इसके अंदर से निकलने वाले ऑरे को फील करता है तो उसकी आंखों में कुछ डर को साफ-साफ देखा जा सकता था। तभी वो जीतियान हंसते हुए कहते हैं, holy art scarlet flame wheel. और इसके बाद ये फायर व्हील जो कि अपने आसपास की हर एक चीज को डिस्ट्रॉय करता हुआ जा रहा होता है, सीधा ही आगे बढ़ने लगता है। ये देखकर ब्लैक डेमन बर्ड भी अपने पंखों को फड़फड़ाता है क्योंकि उसे खतरा फील हो गया था, और ब्लैक कलर की फ्लेम्स उसके विंग से सुनामी की तरह बाहर निकलने लगती है। ये देखकर वू जीटियान तुरंत ही आसमान की तरफ देखते हुए कहता है, गो टू हेल। और इसके बाद उसका स्कारलेट फ्लेम व्हील साइन करता हुआ सीधा ही ब्लैक डेमन वर्ल्ड के अंदर चला जाता है। तभी अरीना में दूसरी तरफ से आवाज आती है, डैम इट ओल्ड मैन, क्या तुम केवल डॉज करना जानते हो? और इसके बाद वो लाओ कियान हुआन की तरफ देखता है। हर बार जब उसका अटैक सक्सेसफुली उसे हिट करने वाला होता है तो लाओ कियान हुआन अचानक से अपनी जगह से गायब हो जाते हैं। हालांकि उसके क्वेश्चन पर लाओ कियान हुआन कुछ भी नहीं कहते, जिसपे चीजू भी चुप हो जाता है। जिसके बाद कोल्ड स्माइल के साथ वो लाओ कियान हुआन को डॉज करते हुए और उसे इग्नोर करते हुए सीधा ही हॉल की तरफ भागने लगता है। और ये देखकर लाओ कियान हुआन के फेस इंप्रेशन भी बदल जाते हैं, जिसके बाद वो उसका पीछा करते हैं। इस तरफ कुछ ही टाइम के अंदर गुई डियाओ भी हांग जुआन के सामने आ चुका था और जब हांग जुआन ने देखा कि हाओ ताओ का सेल्फ डिस्ट्रैक्शन भी गुडियाओ का कुछ भी नहीं बिगाड़ पाया था, तो वो काफी शौक होता है क्योंकि उसे अच्छी तरीके से पता थी कि उसकी पावर तो हो ताओ के कंपैरिजन में थोड़ी वीक है और वो गुडियाओ के लिए कोई भी कंपैरिजन नहीं होगा, इसीलिए उसका भागने का मूड बिल्कुल भी नहीं होता। दूसरी तरफ ली जुआन की बॉडी कांप रही होती जब उसने ब्लैक कलर के कपड़े पहने हुए गुई डियाओ को अपने सामने खड़ा हुआ देखा था। हालांकि वो हांग जुआन से अपने आप को बचाने के लिए रिक्वेस्ट करना चाहता था, लेकिन वो ऐसा नहीं कह पाता है। हालांकि तभी गुई डियाओ कहता है, मैंने जो देखा वास्तव में आपका टैलेंट उन तीनों में सबसे कमजोर होना चाहिए। हालांकि एलियन रियलम सोल पावर के साथ जो कि इंटरमीडिएट लेवल पर पूरी तरीके से स्टेबल नहीं हुई है, आप अभी भी ग्रेड फाइव की पिल को रिफाइन कर सकते हैं। हालांकि आपका टैलेंट खराब नहीं है और आप नीदरलैंड रियलम के अंदर और भी ज्यादा साइन करेंगे। और इसके बाद वो एक स्माइल के साथ सीधा ही हांग जुआन से ली जुआन को छीन लेता है। ये देखकर तो हांग जुआन का चेहरा पीला पड़ गया था। उसने गुई डियाओ को ली जुआन को दूर ले जाते हुए देखा था, जो कि वो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। हालांकि वो आगे बढ़ा ही होता है, लेकिन तभी अचानक एक चीखने की आवाज उसके कान में पड़ती है, जिसपे गुई डियाओ के फेस इंप्रेशन बदल जाते हैं और वो तुरंत ही पीछे मुड़कर देखता है तो उसका ब्लैक डेमन बर्ड आसमान से लड़खड़ाकर जमीन में गिर रहा था। यहाँ तक कि उसकी बॉडी को ढकने वाली ब्लैक कलर की फ्लेम पूरी तरीके से गायब हो गई थी और उस बर्ड के सामने हल्का सा फ्लेम भील घूम रहा होता है। साथ ही इस टाइम पे वो black demon beast black blood की उल्टी करता हुआ जा रहा था, जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है, होली आर्ट। इस टाइम पे तो गुइडिया की भौहें तन गई होती क्योंकि वो भी इस अटैक की पावर को जानता था। हालांकि वो ब्लैक बर्ड तुरंत ही एक ब्लैक फॉग में बदलकर गुइडियाओ की बॉडी में लौट जाती है। दूसरी तरफ वो स्कारलेट रेड फ्लेम व्हील धीरे धीरे घूमते हुए वापस से बू जीटियान के हाथ में आ जाता है। इस टाइम पे black demon bird heavily injured हो गया था और गुइडियाओ जो कि उससे अपनी पावर के साथ कनेक्टेड था, उसे कुछ अच्छा फील नहीं होता। यहाँ तक कि गुइडिया अपनी बॉडी के अंदर कुछ वीकनेस को भी फील कर सकता था। हालांकि वो कुछ कर पाता कि तभी लाओ कियान हुआन की आवाज सुनाई देती है, prefecture master Wu main hall को प्रोटेक्ट करें। जिसपे बू जीटियान तुरंत ही उस तरफ देखता है तो उसने देखा था लाओ कियान हुआन चूजी के ब्लडी सी एरिया के अंदर फंस गया होता है और वो इससे जल्दी ही आजाद नहीं हो सकता था। दूसरी तरफ चीजू मेन हॉल की तरफ भाग रहा था और इस टाइम पे उसका टारगेट ली डाओ युआन और बाकी लोग होते हैं। ये देखकर वो जीटियान तुरंत ही नाराज होते हुए कहता है, ब्लडी बास्टर्ड। इस टाइम पे उसे अच्छी तरीके से पता था कि एक एल्केमिस्ट अपनी सिटी के लिए सबसे कीमती चीज होता है, खास तौर पर तो ली डाओ युआन जो एक मास्टर एल्केमिस्ट थे, और अगर उन्हें कुछ हो जाता तो ये उसकी सिटी के लिए काफी बड़ा नुकसान हो सकता था। हालांकि वू जीटियान को चीजों की तरफ उड़ते हुए देखकर गुई डियाओ के फेस इंप्रेशन बदल गए होते हैं, जिसके बाद ली जुआन को वो तुरंत ही देखता है और उसके गले पर हाथ रखकर तुरंत ही वहां से बाहर निकलने लगता है। हालांकि तभी अचानक से ली जुआन की चेस्ट पर एक पावरफुल लाइट अपीयर होती है, जो देखकर गुई डियाओ के फेस इंप्रेशन बदल गए थे और वो तुरंत ही उस लाइट से डॉज करता है। और इसके बाद ली जुआन के सामने धीरे धीरे एक ओल्ड मैन अपीयर होता है, जो देखकर गुई डियाओ भी चौंक जाता है। और इसके बाद वो अपने सामने बिना किसी फेस इंप्रेशन के ह्यूमन फिगर को देखता है और इसके बाद काफी लॉन्ग टाइम बाद वो कहता है, ली जियान फैंग। ये और जो कि हेवनली सावरेन लेवल के वॉरियर के बराबर था, इसे फील करके बू जीटियान और ची जो भी चूक जाते हैं, चौंक जाते हैं और उनकी स्पीड धीमे हो जाती है। जिसके बाद वो इस ऑरे की डायरेक्शन पे देखते हैं तो बू जीटियान तुरंत ही कहता वो है मर्सेनरी ट्राइब्स का तीसरा हॉल मास्टर ली जियान फैंग। तभी बू जीटियान भी ओल्ड मैन का चेहरा देखता है तो उदास हो जाता है क्योंकि इससे उसकी अच्छी नहीं बनती थी। हालांकि हेवनली हेवनली सावरेन लेवल के वॉरियर की पावर नीदरलैंड डोमेन के इन दो बंदों के साथ लड़ने के लिए काफी थी। हालांकि इस सबको देखने के बाद बू जीटियान ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता और तुरंत ही अपने हाथ को घुमाता है, जिससे स्कारलेट फ्लेम व्हील सीधा ही एक लाइट रेज में चेंज होकर चीजू की तरफ बढ़ जाता है। हालांकि तभी चीजू उस अपेयर हुई ओल्ड फिगर की तरफ देखते हुए कहता है, ये सिर्फ एक शैडो है। और इतना कहने के बाद उसके फेस इंप्रेशन बदल जाते हैं, जिसके बाद वो अपने स्कारलेट रेड ब्लड सी को सीधा ही फ्लेम व्हील की तरफ बढ़ा देता है और इसके बाद वो बिना किसी हिचकिचाहट के सीधा ही मेन हॉल की डायरेक्शन की तरफ बढ़ने लगता है। तभी ली क्वान हुआन जो कि उस फॉर्मेशन के अंदर होते तुरंत ही चिल्लाते हुए कहते हैं, ये बास्टर्ड। दूसरी तरफ गुइडियाओ भी अपने सामने हुई प्रेजेंस को देखकर अचानक से शॉक हो जाता है। आखिरकार मर्सेनरी अलायंस के पॉपुलर मेंबर होने के कारण ये बंदा पहले ही हत्याओं के लिए काफी ज्यादा फेमस था और उसने स्टार मून स्पिरिट डोमेन में अपना नाम भी बनाया था। हालांकि वो ओल्ड हो गया था लेकिन उसकी पावर अभी भी कुछ ऐसी नहीं थी कि कोई भी उसे नीचा दिखाने की हिम्मत कर सके। हालांकि वो तुरंत ही कहता है, अगर मैं कहूँ तो तुम लोगों को नीदरलैंड डोमेन से होना चाहिए, है ना? जिसपे गुइडियाओ अपने सिर को हिलाते हुए कहता है, कितनी अच्छी नजर है तुम्हारी। जिसपे गुइडियाओ तुरंत ही जवाब देते हुए कहता है, मेरे पास स्लॉटर घोस्ट बैनरेट का खिताब है, अगर मेरी नजर अच्छी नहीं होती तो मैं बहुत पहले ही मर गया होता। हालांकि इन सभी सालों में आपके डरपोक चूहों ने नीदरलैंड डोमेन को पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया है। जिसपे गुइडियान तुरंत ही कहता है, आपको इसके बारे में चिंतित होने की कोई भी जरूरत नहीं है, मुझे पता है कि आपका ये ग्रैंडसन आपके लिए काफी ज्यादा कीमती और टैलेंटेड है, मेरा नीदरलैंड डोमेन जरूर ही इसकी काफी अच्छी खातिरदारी कहेगा। और इतना कहने के बाद गुइडियाओ की बॉडी से पावरफुल और एक बार फिर से निरीज होने लगता है। जिसके बाद वो कहते हैं, नीदरलैंड डोमेन को तुम सांप और चूहों ने पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया है, तुम यहाँ क्या लेने के लिए आए हो? जिसपे वो कहता है, तुमको परेशान होने की जरूरत नहीं है, तुम्हारा ये ग्रैंडसन काफी ज्यादा टैलेंटेड है और मेरा नीदरलैंड डोमेन उसकी अच्छी देखभाल करेगा। और इसके बाद गुइडियाओ की बॉडी से उसकी ओरिजिन कोई निकलने लगती है, जिसपे वो तुरंत ही कहता है, कितना ईगोफुल लहजा है, हालांकि चलो ये मेरी एल्यूजनरी बॉडी है, मैं भी देखना चाहता हूँ कि एक सावलेन लेवल का वॉरियर कितना ज्यादा पावरफुल होगा। मुझे लगता है कि मेरे लिए आपको एक घंटे के लिए रोकने में कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। और इसके बाद लियू जियाओफेंग अचानक से हंसने लगता है और उसकी बॉडी से एक फ्लैक्चुएशन चारों तरफ फैलने लगता है। तभी जियो वांग कहते हैं, वो ओल्ड मैन क्या वो ली जियान फेंग है? जिसपे झोजू भी जो कि पास में खड़ा होता है तुरंत ही सिर हिलाता है। इस टाइम पे उसे पता था कि अगर गुइडियाओ को ब्लैक डेविल वर्ल्ड के साथ शामिल किया जाए तो ये माना जा सकता था प्रेजेंट टाइम पे छह हेवनली सावरेन लेवल के वॉरियर एक दूसरे के साथ फाइट कर रहे थे। इस टाइम पे वो फायर व्हील भी घूमता ही हुआ सीधा स्कारलेट ब्लड सी की तरफ चला जाता है और ये ऐसा होता है जैसे कि खोलते हुए पानी में तेल डाल दिया गया हो, आई मीन खोलते हुए तेल में पानी डाल दिया गया हो। और इस टाइम पे ब्लो ब्लड रेड कोई जिसने आसमान को कवर करके रखा हुआ था धीरे धीरे गायब हो जाती है। और इस टाइम पे ये देखकर कि उसका अटैक फोर्सफुली रोक दिया गया है, वो जीटियन अपने दांतों को कस के पकड़ लेता है और चीजों को देखता है जो कि मेन हॉल के करीब के करीब आता जा रहा था। इस टाइम पे वो सीधा ही अपने हाथ को, आई मीन शरीर को चीजू की तरफ बढ़ा देता है क्योंकि उसने अभी अभी हाई रैंक की एम्परर टेक्निक का यूज किया था जो कि स्कारलेट फ्लेम व्हील था, जिसपे उसकी आधे से ज्यादा ओरिजिन को यूज हो गई थी। हालांकि उसे चीजू के साथ फाइट करने का एक्सपीरियंस और कॉन्फिडेंस बिल्कुल भी नहीं था, लेकिन ली जियान फैंग ने गुई डियाओ को रोक दिया था, इसीलिए वो अब चीजू को कुछ देर तक रोक सकता था। और जब लाओ क्यान हुआन ब्लड सी से आजाद हो जाते तो वो दोनों लोग आर्मी में शामिल होकर चीजू को मार सकते थे। दूसरी तरफ चीजों को नजदीक आता हुआ देखकर ली डाओ तुरंत ही कहते हैं, हर कोई फॉर्मेशन को एक्टिवेट करो। जो सुनकर चार एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वो वॉरियर और दस और एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर तुरंत ही अपनी ओरिजिन कोई को फॉर्मेशन के अंदर डालने लगते हैं, जिसके कारण उस हॉल के चारों तरफ एक काफी ज्यादा जायंट सिल्वर बेल दिखाई देती है। और जैसे ही वो बेल हिलती है तो हल्की सी ठंडी गूंज की आवाज चारों तरफ फैलने लगती है। इस फॉर्मेशन को एक्टिवेट करने के लिए पहले काफी बड़ी एनर्जी का यूज करना पड़ा था। यहाँ तक कि ली डाओ और बाकी सभी लोगों ने फील किया था कि एक झटके के साथ साथ ही उनकी बॉडी के अंदर की ओरिजिन क्वी का पूरा यूज हो चुका था। यहाँ तक कि वो हवा में खड़े होने में भी लगभग अनकैपेबल थे। इस टाइम पे वो बेल धीरे से गड़गड़ाती है और इसके बाद तेज प्रेशर चीजू के ऊपर बढ़ने लगता है। तभी चीजू कहता है, स्पिरिचुअल स्काई सिटी में हेवन सप्रेसिंग बेल ट्रम्प कार्डों में से एक है। और इसके बाद उसका पीले चेहरे का फेस इंप्रेशन थोड़ा सा बदल जाता है। दूसरी तरफ ली डाओ और बाकी लोग जब ये देखते हैं तो वो खुश होते हैं। ये देखकर चीजुन काफी ज्यादा गुस्से में चिल्लाने लगता है और वो तुरंत ही कहता है, चाहे कुछ भी हो, ये है तो केवल एम्परर कल्टीवेशन लेवल के ही वॉरियर। और इसके बाद चारों तरफ स्कारलेट रेड एनर्जी जमा होने लगती है और उसकी भूतों के जैसे चिल्लाने वाली आवाज के साथ एक ब्लड हैंड क्रिएट हो जाता है जो कि उस बेल की तरफ बढ़ने लगता है। दूसरी तरफ इस बेल को देखकर सभी लोग काफी सरप्राइज होते हैं और तुरंत ही कहते हैं, ये क्या है। हालांकि तभी चीजू द्वारा भेला गया वो अटैक पूरे ही एरिया को हिला कर रख देता और एक काफी वाइल्ड कोई चारों तरफ फैलने लगती है, जिससे नॉर्मल पीपल सांस भी नहीं ले पा रहे थे। यहाँ तक कि जो वांग जो कि मोनार्क कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर थे, वो भी इसके खिलाफ पावरलेस फील कर रहे होते हैं।
इस टाइम पे जो वांग और बाकी सभी लोगों ने अपनी ओरिजिन क्वी का यूज करके इस क्वी से बचने और इसे अपनी बॉडी में इंटर न देने के लिए पूरी मेहनत कर रहे होते हैं। दूसरी तरफ जोयान जिसकी बॉडी पर ओरिजिन क्वी नहीं थी वो तुरंत ही देखता है कि उसकी पूरी बॉडी को एम्परर फ्लेम ने कवर कर लिया है, जिसके कारण ये ब्लड एनर्जी जोयान की बॉडी पे हल्का सा भी इफेक्ट नहीं डाल पाती। हालांकि तभी जो वांग कहते हैं ये स्पिरिचुअल स्काई सिटी के एल्केमिस्ट एसोसिएशन की फॉर्मेशन टेक्निक है और इसे फॉर्म करने के लिए काफी ज्यादा ओरिजिन क्वी की जरूरत पड़ती है, जिसके बाद एक जायंट वेल क्रिएट होती है और ये जायंट वेल ये giant well spiritual sky city के एल्केमिस्ट एसोसिएशन के ट्रम्प कार्डों में से एक है।
जिसके बाद हमें वापस से गुई डियाओ दिखाया जाता है, जो कि अपने पीछे से आ रहे अटैक को देखकर जल्दी से उसे डॉच करता है और एक ब्लैक कलर के डैगर ने उसके ब्लैक क्लॉथ को काट डाला था, जो कि ली जियान फैंग के हाथ में होता है। और इसके बाद वो उसके सामने अपेयर होता है, जिसपे गुस्से में गुई डियाओ ली जुआन फैंग की तरफ देखता है, जिसके बाद वो तुरंत कहता है ये ओल्ड मैन सच में रियल किलर कहलाने के लायक है। इस टाइम पे उसने एक अंदाजा लगा लिया था कि ली जुआन फैंग के साथ फाइट करना उतना भी इजी नहीं है। हालांकि तभी ली जियान फैंग कहते हैं आपकी बॉडी की ओरिजिन क्वी को काफी यूज किया जा चुका है, अगर आप लड़ना कंटिन्यू रखते हैं तो इससे आपका कोई भी प्रॉफिट नहीं होगा, इसलिए आप चुपचाप केवल यहीं पे रह सकते हैं। स्टारफील्ड लॉ एनफोर्समेंट टीम आ जाएगी बहुत जल्दी ही। और इसके बाद वो अपने डैगर को पीछे करते हुए एक स्माइल पास करता है, जिसपे गुई डियाओ भी थोड़ा सा उदास हो जाता है। जिसके बाद वो तुरंत ही ली जुआन को छोड़ देता है और जोयान और बाकी लोगों को पकड़ने के लिए वो चीजू के साथ हाथ मिलाना चाहता था। दूसरी तरफ वो बेल और स्कारलेट रेड हैंड एक दूसरे से टकरा जाते हैं, जिससे चारों तरफ एक फ्लक्चुएशन घूमने लगता है, जो देखकर चीजू तुरंत ही एक फोर्सफुली रोर करता है, जिससे उसके हैंड की जो पावर होती है वो और भी ज्यादा बढ़ जाती है, जिससे वो उस बेल में धीरे धीरे क्रैक आने लगते हैं। और चीजू जब ये आवाज सुनता है तो वो बहुत खुश होता है, क्योंकि वो भी इस बेल को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय करना चाहता था। हालांकि तभी एक तेज स्पिरिचुअल अटैक सीधा ही चीजू की सोल पर अटैक करता है, जिसे उसने बिल्कुल भी नोटिस नहीं किया था। और इस अटैक के कारण वो तुरंत ही एक पेनफुल रोर करता है, यहाँ तक कि उसे कुछ भी समझ में नहीं आता। और इस अटैक के साथ उसके सामने का जो स्कारलेट रेड हैंड होता है वो भी धुएं में बदल जाता है। और उसी टाइम पे उस बेल से बैकलेस फोर्स जनरेट होता है, जो कि चीजू की बॉडी के ऊपर अटैक कर देता है। हालांकि इस टाइम पे वो बेल काफी ज्यादा वीक हो गई थी और केवल वो अपनी लास्ट स्टेज पर थी, जबकि दूसरी तरफ चीजू को केवल थोड़ी बहुत ही चोट आई थी। हालांकि इससे पहले वो मूवमेंट कर पाता, बूजीटियान पहले ही उसके सामने आ चुका था और एक पंच जो कि आसमान को डिस्ट्रॉय कर सकता था उसकी चेस्ट की तरफ बढ़ चुका होता है। हालांकि चीजू अचानक से अपनी स्पीड का यूज करके उस अटैक से डॉज करता है और वो अटैक जैसा ही चीजू से टकराता है तो नीचे एक काफी बड़ा गड्ढा बन गया था। दूसरी तरफ लाओ कियान हुआन जो कि ब्लड सी के अंदर थे वो भी अब फ्री हो गए होते हैं और इसके बाद वो जल्दी से बू जीटियान की तरफ आ जाते हैं। और इसके बाद वो आगे बढ़ने ही वाले थे कि तभी उस गड्ढे के अंदर से चीजू की पेनफुल वॉइस की आवाज आती है और इसके बाद वो बाहर आकर बू जीटियान और लाओ कियान हुआन की तरफ देखता है और इस टाइम पे उसकी आंखों में गुस्सा साफ साफ देखा जा सकता था।
दूसरी तरफ गुई डियाओ जब चूजी की ऐसी हालत को देखता है तो उसके भी फेस इंप्रेशन बदल जाते हैं और वो गुस्से में चिल्लाते हुए कहता है बास्टर्ड। और इसके बाद वो तुरंत ही कहता है तो ये अभी इस टाइम पर आए हैं। तभी चूजी भी कहता है तुम दोनों की हिम्मत कैसे हुई मेरे ऊपर इस तरीके से अटैक करने की। जिसके बाद उसकी बॉडी से किलिंग इंटेंट और रिलीज होने लगता है और उसकी आंखें ब्लड रेड हो गई होती हैं। तभी लाओ कियान हुआन कहते हैं ये पर्सन पूरी तरीके से नाराज हो गया है, सावधान रहना। इस टाइम पे उन्होंने चूजी की बॉडी के अंदर बदलावों को पहले ही फील कर लिया था और वो काफी ज्यादा अलर्ट हो गए थे। दूसरी तरफ बू जीटियान जो कि एक तरफ खड़ा हुआ था वो भी अपने सिर को हिला देता है, जिसके बाद वो थोड़ा सा दूर पर ली जियान फेंग को देखता है जिसकी फाइट गुई डियाओ के साथ चल रही थी, लेकिन वो अभी पूरी तरीके से रुक गई होती है। ये देखकर वो थोड़ा सा शॉक हो जाते हैं क्योंकि उन्हें लग रहा था कि अगर
गुई डियाओ यहाँ पे आकर चीजू को ज्वाइन कर लेता है तो उनके लिए फाइट करना बिल्कुल भी इजी नहीं होगा। हालांकि तभी चीजू क्रुएल्टी से स्माइल करते हुए कहता है, मेरे इस गिफ्ट को ट्राई करो और इसे डॉज करने की हिम्मत मत करना, वरना पूरा स्पिरिचुअल स्काई सिटी राख में बदल जाएगा। और इसके बाद उसकी बॉडी का जो ब्लड रेड कपड़ा होता है पूरी तरीके से फट जाता है और एक काफी ज्यादा खतरनाक और सीधा ही उसके हाथ में कंडेंस होने लगता है। और इस अटैक को देखकर बू जीटियान तुरंत ही कहते हैं, ये तो एक होली आर्ट होनी चाहिए। और इसके बाद तो बू जीटियान के माथे से पसीने की बूंदें टपकने लगती हैं। उस टाइम पे उसने अपनी होली रैंक को आर्ट को यूज करने के लिए अपनी काफी ओरिजिन कुई का यूज कर लिया था। साथ ही ब्लैक डेमन वर्ल्ड के साथ फाइट करते हुए वो काफी वीक हो गया था और अपनी प्रेजेंट टाइम की हालत के साथ एक बार फिर से उस अटैक को करना ये उसके लिए पूरी तरीके से इम्पॉसिबल था। दूसरी तरफ लाओ कियान हुआन के फेस इंप्रेशन भी बदल गए थे क्योंकि उन्होंने भी इस पावरफुल कुई को फील कर लिया था। उन्होंने देखा था एक पावरफुल बवंडर आसमान में धीरे धीरे फैलता जा रहा था और काला होता जा रहा होता है, यहाँ तक कि स्पिरिचुअल स्काई सिटी के लोग इससे काफी खतरा फील कर सकते थे। हालांकि तभी लाओ कियान हुआन के फेस इंप्रेशन अचानक बदल जाते हैं और वो एक डायरेक्शन की तरफ देखते हुए स्माइल करते हैं और कहते हैं, स्टार डोमेन की लॉ एनफोर्समेंट टीम आ गई है। हालांकि चीजू जब अटैक करने वाला होता है कि तभी अचानक एक आवाज आती है, चीजू रुक जाओ। और ये आवाज गुई डियाओ की होती है, जिसे सुनकर चीजू काफी ज्यादा दंग रह जाता है। और इसके बाद वो गुई डियाओ को देखता है जो कि उसकी तरफ ही भागता हुआ आ रहा था। और इसके बाद वो कहता है, स्टार फील्ड के लॉ एनफोर्समेंट टीम आने वाली है और उसमें चार हेवनली सावरेन लेवल के वॉरियर हैं। ली जुआन को लिउ जुआरफेंग का प्रोटेक्शन मिल गया है, इसीलिए अब हम उससे फाइट नहीं कर सकते, ना ही हम यहाँ पे ज्यादा देर तक रुक सकते हैं, वरना हमारे लिए काफी बड़ा खतरा होगा। ये सुनकर चीजियो बेमन से गुई डियाओ की तरफ देखता है और इसके बाद वो अपना सिर हिलाता है। तभी वो कहता है, आप केवल अपने आप को दोष दे सकते हैं कि आप इतने लॉन्ग टाइम के बाद भी लाओ कियान हुआन से नहीं निपट पाए। जल्दी करो, चलो चलते हैं, वरना गॉड यू हमें दोष देंगे और इसे हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। गॉड यू ये नाम सुनते ही चीजू के फेस इंप्रेशन अचानक बदल जाते हैं और वो कुछ घबराया हुआ दिखाई देता है। और इसके बाद अपना सिर हिलाकर वो बू जीटियान की तरफ देखता है और दांत पीसते हुए कहता है, तुम दोनों रुको, एक दिन हम फिर आएंगे और वो टाइम जब आएगा तो मैं पूरी तरीके से देखूंगा कि ये एरिया कब्रिस्तान बन जाए। और इतना कहने के बाद वो गुई डियाओ द्वारा क्रिएट किए गए स्पेशल एरिया के अंदर चला जाता है और वो एरिया तुरंत ही गायब हो जाता है। तभी ली डाओ युआन और बाकी सभी लोग तुरंत ही कहते हैं, चलो चलते हैं, चलो चलते हैं। इस टाइम पे जब उन्होंने देखा था कि यह फाइट एंड हो गई तो वो खुद को और देर तक नहीं रोक पाते। और इस टाइम पे हालांकि उनकी हालत ज्यादा अच्छी नहीं थी, इसीलिए वो जमीन पे गिर जाते हैं और एक पिल को निकाल कर तुरंत ही स्वेलो कर लेते हैं और पालथी मार के बैठ जाते हैं। दूसरी तरफ हाओ यान और बाकी सभी लोग भी जमीन पे उतर कर पालथी मार कर बैठ गए थे। दूसरी तरफ लाओ कियान हुआन जब ये देखते हैं तो वो थोड़ा सा रिलैक्स फील करते हैं और इसके बाद एक मेडिसिनल पिल को निकालकर वो बू जीटियान की तरफ बढ़ा देते हैं। ये देखकर बू जीटियान भी उस पिल को ले लेता है और तुरंत ही स्वेलो कर लेता है, जिससे उसे अपनी बॉडी पे काफी रिलैक्स फील करता है।
और इसके बाद वुजीटियान तुरंत ही कहता है, अगर मैंने इन पिल्स को पहले निकाल लिया होता तो मुझे इतनी परेशानी नहीं होती। और इसके बाद वो भी अपनी आंखें बंद करके रिलैक्स फील करता अपनी बॉडी को रिलैक्स होने देता है। दूसरी तरफ ली जियाओ फेंग उसकी शैडो तुरंत ही एक राइट की रेज में चेंज होकर ली जुआन के चेस्ट के ऊपर जड़ पेंडेंट के ऊपर चली जाती है। दूसरी तरफ हांग जुआन को समझ में नहीं आ रहा था कि उसे हंसना चाहिए या रोना। वो तुरंत ही ली जुआन को लेकर एक लाइट की किरण में बदल जाता है और वहां से निकल जाता है। जिसके बाद वो कहते हैं, तुम किस बारे में बात कर रहे हो? और इसके बाद लाओ कियान हुआन वू जीटियान की तरफ देखते हुए कहते हैं, मुझे लगता है ये पिल तुम्हारे लिए काफी होनी चाहिए, चलो चलते हैं और अब स्टार फील्ड के लॉ इन्फोर्समेंट टीम के मेंबर से मिलते हैं। और इतना कहने के बाद वो दोनों वहां से चले जाते हैं। दूसरी तरफ जो यान भी चीजू और गिव डू याओ उन्हें गायब होते हुए देखता है तो उसे काफी बड़ा झटका लगता है कि आखिरकार ये लोग ऐसे कैसे जा सकते थे। हालांकि जिसके बाद जोयान थोड़ी देर बाद स्टारफील्ड की लॉ इन्फोर्समेंट टीम को सेंस करता है, जिसके बाद वो समझ जाता है कि वो दो लोग केवल इसी रीजन के साथ भाग भाग सकते हैं। दूसरी तरफ ली डाओ युआन जो अपनी पावर को वापस पा चुके होते हैं, जो बांग की तरफ आ जाते हैं। अभी उसने जो फाइट देखी थी उससे वो दोनों ही लोग काफी ज्यादा हैरान होते हैं। हालांकि कुछ देर तक सोचने के बाद ली डाओ युआन अपने स्टेज की तरफ देखते हैं, जहाँ पे एक काफी बड़ा गड्ढा हो गया था और वो पूरी जगह काफी ज्यादा टूट फूट गई थी, यहाँ तक कि आसपास की इमारतों को भी काफी ज्यादा डैमेज हुआ था दो हेवनली सॉवरेन लेवल के वॉरियर्स की फाइट के कारण। जिसके बाद वो कहते हैं हवा में हेवनली सॉवरेन लेवल के वॉरियर्स के बीच एक नॉर्मल फाइट का ये रिजल्ट है। अगर वो और देर तक फाइट करते तो मुझे लगता है ये शहर पूरी तरीके से डैमेज हो जाता। जिसके बाद वो कहता है अगर ये बात है तो सुप्रीम सेंट लेवल के वॉरियर्स के बीच की फाइट कैसी होगी। और इसके बाद वो उदास हो जाते हैं। तभी जियो बांग ये सुनकर हंसता है और इसके बाद कहता है उस लेवल की फाइट के बारे में कौन जानता है। और इसके बाद वो तुरंत ही कहता है वैसे जो यू और जो यान ठीक हैं, जिसपे जियो बांग अपना सिर हिलाते हैं और ली डाओ यान को बताते हैं कि वो ठीक है। तभी वो कहते हैं इस साल के पिल कंपटीशन में वास्तव में मॉन्स्टर लेवल का टैलेंट था। इस तरीके से जोयान इस साल के पिल कंपटीशन का चैंपियन बन गया है। हालांकि जोयू पिल बनाने में कैपेबल नहीं था, लेकिन उसकी पावर ने सभी को चौंका दिया है, इसलिए मुझे लगता है रैंकिंग उसके लिए ज्यादा मायने नहीं रखती। और इसके बाद ली डाओ युआन एक गहरी सांस लेते हुए स्माइल करते और कहते हैं चलो सेक्ट मास्टर जियो चलते हैं और इस साल के पिल चैंपियन से मिलते हैं, आखिरकार हमें अब उसे इनाम भी तो देना है। जिसपे जियो बांग कहते हैं जियो यान मुझे भी उस लड़के में इंटरेस्ट है, अभी भी बहुत सारी चीजें हैं जो मैं उससे पूछना चाहता हूँ। और इस टाइम पे जियो वांग की आंखों में अचानक एक साइन देखी जा सकती थी। दूसरी तरफ जियो यान मेन हॉल से बाहर निकलते हुए कहता है एक हेवनली सॉवरेन लेवल का वॉरियर इतना स्ट्रांग होता है। और इसके बाद वो बर्बाद हो चुकी जगह को देखता है। हालांकि उसे अच्छी तरीके से याद था कि उसके और हुंतियांडी के बीच की फाइट ने पूरे डुई की कॉन्टिनेंट को हिलाकर रख दिया था और उसके कंपैरिजन में ये फाइट काफी कम इफेक्टिव थी, लेकिन इतनी खतरनाक फाइट उसने अभी भी पहली बार ही देखी थी। हालांकि वो ये सोच ही रहा होता है, लेकिन तभी अचानक आवाज आती है जोयान क्या तुम ठीक हो? और ये फूजुआन होता है। तभी जुआन उसकी तरफ मुड़कर देखता है तो जी उन फूजुआन और बाई कियान उनके चेहरों पे खुशी साफ साफ देखी जा सकती थी। इस टाइम पे जोयान को सेफ और हेल्थी देखकर जियोन भी एक लंबी सांस लेते हैं और कहते हैं, इस साल की पिल कंपटीशन का लेवल सभी की उम्मीद के पार चला गया था। मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि वो सब रैंक फाइव के ऊपर की पिल को बनाएंगे और उसके लिए कॉम्पिटिशन करेंगे। और इसके बाद वो स्माइल करते हुए जो यान की तरफ देखते हुए कहते हैं, तुम्हारी ताकत ने मुझे वास्तव में हैरान कर दिया। जिस जॉन भी शौक होते हुए स्माइल करता है। उसे याद था कि ली जुआन और जियो यू ने tier five three star medicinal pill को रिफाइन किया था, लेकिन वो उसे कंप्लीट नहीं कर पाए थे, जबकि जो यान जो कि जीत गया था वो केवल उसके एक्सपीरियंस और विल पावर की वजह से ही था, जिसे उसने काफी लॉन्ग टाइम तक कलेक्ट किया था और अपने एक्सपीरियंस के साथ उसके लिए जीतना ये कोई भी बड़ी बात नहीं थी। हालांकि तभी आवाज आती है, कॉन्ग्रेचुलेसन चैंपियन, और ये बाई कियान होती है जो स्माइल करते हुए जो यान की तरफ देखती है। इस टाइम पे फर्स्ट टाइम मिलने पर उसका चेहरा जो कि हमेशा कोल्ड एक्सप्रेशन से भरा हुआ होता था, इस टाइम पे जॉन को देखते हुए वो पहले ही काफी ज्यादा खुश होता है। हालांकि तभी आवाज आती है, ये बहुत अच्छा है, स्पिरिट स्काई सिटी ने आखिरकार अपनी पूरी स्ट्रेंथ दिखा ही दी और इतने सालों तक झेली गई शर्म और अपमान को एक ही बार में साफ कर दिया। और ये फूजुआन होता है जो स्माइल करते हुए जॉन से ऐसा कहता है। हालांकि जॉन कुछ बोलने ही वाला होता है, लेकिन तभी ली डाओ युआन और जियो वांग उसके सामने अपेयर होते हैं और जॉन को देखते हुए उनके चेहरे पे भी स्माइल होती है, जिसके बाद वो तुरंत ही कहते हैं, तीसरे राउंड के मेडिसिनल पिल का उच्च grade rank five three star profound spirit pill spiritual sky city के जजों की तौर पर मैं अनाउंस करता हूं कि इस साल की पिल कंपटीशन का चैंपियन स्पिरिट स्काई सिटी और जियो यान है। ली डाओ यान के बोलने के ठीक बाद जियो यू मोर्चा संभालता और ताली बजाना शुरू कर देता है और उसके गाइडेंस को देखते हुए बाकी कुछ और भी यंग टैलेंट और यंग एल्केमिस्ट तालियां बजाने लगते हैं। और इस टाइम पे नॉन स्टॉप नारे जो यान के नाम पे लग रहे होते हैं। दूसरी तरफ भीड़ के पीछे खड़े हुए सीसैन भी उदास चेहरे के साथ तालियां बजाते हैं। दूसरी तरफ वो जियोन के फेस के अंदर की स्माइल को देखते हुए अपने दिल में हल्का सा जेलसी भी फील कर सकते थे। दूसरी तरफ जोयान से फाइट करने वाले वो लड़का और लड़की के चेहरे पर भी स्माइल होती है, क्योंकि उन्होंने उम्मीद नहीं की थी कि वो दो दिन पहले एक चैंपियन की नाक में उंगली कर रहे थे और इस रीजन के लिए वो खुद को डांट रहे होते हैं। तभी मेन हॉल की अलग अलग जगहों पर फूकिंग और बाकी लोग जिसने जोयान को नीचा दिखाने की हिम्मत की थी, उनके फेस इंप्रेशन भी काफी इंटरेस्टिंग होते हैं, क्योंकि एक ग्रेड फाइव की थ्री स्टार मेडिसिनल पिल, हालांकि वो भी एक एलियन रियलम सोल का वॉरियर था, लेकिन उसने भी उम्मीद नहीं की थी कि वो कभी ऐसा कर पाएगा। लेकिन उसके सामने जैसे उसके ही एज का लगने वाला वो बंदा वास्तव में उसने इस इम्पॉसिबल काम को इम्पॉसिबल कर दिया था, इसलिए फूकिंग भी ईमानदारी से तालियां बजाना स्टार्ट कर देता है। दूसरी तरफ यूकियांग जो अपने मास्टर के पीछे खड़ा था, उसके फेस इंप्रेशन पूरी तरीके से गुस्से से भरे हुए होते हैं, क्योंकि उसने तो दूसरा राउंड भी पास नहीं किया था, लेकिन वो लड़का वो वास्तव में इस कंपटीशन को जीत चुका था। दूसरी तरफ वो, वो लड़का जिसने बाई कियान को चढ़ाने के लिए और छेड़ने के लिए यू कियांग का पीछा किया था, वो जब देखता है यू कियांग के सेट फेस इंप्रेशन को, तो वो कुछ भी नहीं कहता और उदास हो जाता है। हालांकि तभी ली डाओ युआन जी यून की तरफ देखते हुए कहते हैं, आपको स्पिरिट स्काई सिटी के एल्केमिस्ट एसोसिएशन का एसोसिएशन लीडर होना चाहिए, जिसपे जी यून अपना सिर हिलाते हैं। तो ली डाओ युआन के पीछे हाओ यान की तरफ देखते हुए हाँ में कहते हैं। और इसके बाद वो कहते हैं क्योंकि जो यान चैंपियनशिप जीत चुका है, उन प्राइजेस को तैयार किया जाए जो स्पिरिट स्काई सिटी और जो यान को दिए जाने हैं, जिसपे हाओ यान तुरंत ही अपना सिर हिलाते हैं। ये सुनकर जी उन काफी ज्यादा खुश होता है। आखिरकार यही तो वो रियल प्रॉफिट था जो चैंपियनशिप जीतने वाले एल्केमिस्टों को मिलता था। यहाँ तक कि पिल कॉम्पिटिशन के जो प्राइजेस थे वो काफी अच्छे भरपूर थे, जैसे कि सभी कीमती medicinal pills, medicinal herbs, monarch crystal, यहाँ तक कि काफी और भी अदर चीजें। और वो सब कुछ अगर वो स्पिरिट स्काई सिटी में लाता है तो स्पिरिट स्काई सिटी की पावर कम से कम एक काफी बड़े डिफरेंस के साथ बढ़ सकती थी, जिससे फ्यूचर में और भी यंग एल्केमिस्टों को इससे प्रॉफिट हो सकता था। हालांकि तभी लीडा युआन कहते हैं ये ठीक है, इस एसोसिएशन के कुछ एल्डर्स को स्पिरिट स्काई सिटी के इन लोगों को वापस ले जाने दो। मैं फील कर सकता हूँ कि हाल के अंदर कुछ लोग हैं जो इन्हें रास्ते में लूटना चाहते हैं। और इसके बाद लीडा युआन बाकी लोग की तरफ देखने लगते हैं और हाओ यान की तरफ देखते हैं। ली डाओ युआन की बात को सुनकर बाकी सभी लोग जिनके दिल पे ये से थॉट थे वो तुरंत ही चौंक जाते हैं और इस इरादे को अपने दिल में ही छोड़ देते हैं। दूसरी तरफ जी यून काफी ज्यादा गुस्से, काफी ज्यादा खुश होते हैं और जो यान की तरफ देखते हैं। हालांकि तुरंत ही वो सीरियस होते हुए कहते हैं जो यान चिंता मत करो, मैं अपनी बात से पीछे नहीं हटूंगा, क्योंकि तुमने पिल कॉम्पिटिशन को जीत लिया है तो इतने सारे प्रॉफिट्स के बदले मैं अपना सब कुछ दूंगा। स्पिरिट स्काई सिटी के लिए मैं ब्लैक रीजन में फ्लेम स्पिरिट गैंग को सपोर्ट करूंगा, जो कि स्पिरिट स्काई सिटी का सबसे बड़ा ग्रुप होगा। जॉन जब ये सुनता है तो वो थोड़ा सा रिलैक्स फील करता है, क्योंकि अपनी जान बचाने के लिए डू रॉक्सी के लिए ये कीमत पहले ही अच्छी होनी चाहिए थी। तभी ली डाओ युआन कहते हैं क्योंकि अब और कुछ भी नहीं है तो मैं जो यान को इनाम लेने के लिए भेजूंगा, बाकी सभी लोग जा सकते हैं। जिसके बाद ली डाओ युआन जियो यान को जियो वैंग और जियो यू के साथ आसमान में एल्केमिस्ट एसोसिएशन की तरफ ले जाते हैं। तभी जियो कहते हैं इस आदमी से हमें एक बार फिर मिलना चाहिए, मुझे नहीं पता फ्यूचर में हमें इससे एक बार फिर मिलने में कितना टाइम लगेगा। और इसके बाद वो जो यान और बाकी सभी लोग को गायब होते हुए देखता है। दूसरी तरफ फूजुआन तुरंत ही जो यान की तरफ देखते हुए कहता है अगली बार जब हम मिलेंगे तो मैं जरूरी तुमसे स्ट्रांग हो जाऊंगा। और इसके बाद वो भी मुड़कर चला जाता है। दूसरी तरफ बाइकियान अभी भी आसमान की तरफ देख रही थी और उसकी आंखों में अकेलापन देखा जा सकता था, जैसे उसके चेहरे पे कोई शिकायत हो। तभी फूजुआन उसकी तरफ देखते हुए कहता है तुम्हारा क्या मतलब है, तुमने जो कहा उससे तुम्हारा जो यान से तो मतलब बिल्कुल नहीं था ना, है ना? और इसके बाद वो खिलखिलाकर हंसने लगता है और बाइकियान को इग्नोर करने लगता है। हालांकि बाइकियान उस पर ज्यादा ध्यान नहीं देती, बल्कि वो और भी ज्यादा उदास हो जाती है, जिसपे फूजुआन तुरंत ही कहता है क्या तुम्हें सच में उससे प्यार हो गया है? जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है हमें ली डाओ युआन और जियो वांग दिखाई देते हैं और उन्हें स्पिरिचुअल स्काई सिटी के एल्केमिस्ट एसोसिएशन में दिखाया जाता है, जहां जियो यान और बाकी सभी लोग निकले थे। जियो वांग जियो यान को देखते हैं और सीरियस तरीके से कहते हैं जियो यान आपको पहले चैंपियनशिप का इनाम पाने के लिए चेयरमैन ली का अनुसरण करना चाहिए, उसके बाद मैं आपसे कुछ पूछूंगा। हालांकि जॉन नहीं जानता था कि वो क्या चाहता है, फिर भी जॉन अपने आप को बचाने के लिए जियो वांग के लिए काफी ज्यादा ग्रेटफुल होता है और बिना किसी हिचकिचाहट के अपना सिर हिला देता है और ली डाओ युआन के साथ चला जाता है। दूसरी तरफ जो यू अपने फादर की तरफ देखते हुए कुछ पूछने ही वाला होता है कि तभी जो वांग कहते हैं इस बार तुमने काफी अच्छा प्रदर्शन किया है।
भले ही आपने ग्रेड फाइव की थ्री स्टार मेडिसिनल पिल को रिफाइन ना किया हो, लेकिन आपके बिहेवियर से मैं पहले ही काफी ज्यादा सेटिस्फाइड हूँ, इसलिए मुझे लगता है चैंपियनशिप के इस प्राइज को तुम्हें दिल में नहीं लेना चाहिए, क्योंकि आपकी पावर सबके सामने आ चुकी है, कोई आप पे सवाल उठाने की हिम्मत बिल्कुल भी नहीं करेगा। जिसपे जियो यू भी सिर हिलाता है और कहता है मैं जानता हूँ फादर, हालांकि मैं पूछना चाहता हूँ कि क्या आपने जोयान में कुछ खोजा है, वरना आपको यहाँ कभी भी नहीं आते हुए मैंने देखा था, आई मीन वरना आप कभी भी यहाँ नहीं आते। ये सुनकर जियो वांग स्माइल करते हैं और कुर्सी पर बैठते हुए कहते हैं, जिसके बाद वो कहते हैं इससे पहले हम बात करें मैं आपको बता देना चाहता हूँ जियो यान लोअर रियलम से आया है और हमें नहीं पता लोअर रियलम में उसकी एज कितनी है, हमें नहीं पता कि लोअर रियलम में वो कितने साल पुराना है, दस हजार साल, हजार साल। हालांकि वो बीस साल का लगता है, लेकिन उसका टैलेंट, उसके एक्सपीरियंस, उसके बिहेवियर को देखते हुए वो बीस साल का बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ तक कि मैं भी उसके जितना अच्छा नहीं हो सकता हूँ। और इतना कहने के बाद जो वांग थोड़ा सा उदास होते हुए कहते हैं इसीलिए उसके हाथों हारना, इसीलिए आप उसके समान लेवल पर नहीं हैं। जो वांग के वर्ड को सुनकर जो यू चुप हो जाता है, हालांकि उसने ये वर्ड सुने थे इसलिए उसका कॉन्फिडेंस भी वापस आ गया होता है। तभी वो कहते हैं अब मैं आपको बताता हूँ कि मैंने जो यान पे क्या पाया है। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें ली डाओ युआन दिखाई देते हैं जो कि जॉन की तरफ देखते हुए कहते हैं तुमने छोटे साथी वास्तव में स्पिरिट स्काई सिटी के अंदर ब्लैक रीजन पे एक ग्रुप बनाया है। जिसपे जॉन भी स्माइल करते हुए कहता है ये तो बस एक छोटी सी बात है, ये वाला आपको सरप्राइज कैसे कर सकती है। तभी ली डाओ युआन स्माइल करते हुए कहते हैं अगर ग्रुप की बात करते ही हैं तो क्या आप जानते हैं कि स्पिरिचुअल स्काई मेंशन का सबसे बड़ा ग्रुप क्या है। जिसपे जॉन अपना सिर हिला देता है तो ली डाओ युआन स्माइल करते हुए कहते हैं ये पर्पल रेडियंस सेक्ट है और ये स्पिरिट हेवन मेंशन में पीक सेक्ट में से एक है और उस सेक्ट के सेक्ट मास्टर जो यू के फादर जियो वांग हैं। ये सुनकर जॉन चौंक जाता है कि Jio Wang purple radiance sect के सेक्ट मास्टर हैं जो स्पिरिट हेवन मेंशन का सबसे बड़ा सेक्ट है, तो कोई भी सरप्राइज नहीं था कि उसकी पोजीशन ली डाओ युआन के बराबर थी। और दूसरी तरफ जियो यू जियो वांग का बेटा और ली डाओ युआन का डिसाइबल था, तो ऐसे फाउंडेशन के साथ स्पिरिट हेवन मेंशन में नंबर वन होने का दावा कौन कर सकता था। तभी वो कहते हैं मुझे लगता है कि सेक्ट मास्टर जियो भी आपके अंदर इंटरेस्ट रखते हैं, हालांकि मुझे नहीं पता कि क्या चल रहा है, मुझे लगता है कि ये एक अच्छी बात होनी चाहिए क्योंकि उस टाइम पे आपकी flame spirit gang purple radiation sect के साथ हो सकती है और उसके बाद आपके लिए इसे बढ़ाना काफी इजी होगा। और ऐसा कहते हुए ली डाओ युआन जॉन को थोड़ा सा छींकते हैं, आई मीन छेड़ते हैं, जिसपे जॉन भी थोड़ा सा एम्बेरस होते हुए हंस देता है। इस टाइम पे जॉन को पता था फ्लेम स्पिरिट गैंग वो इतनी ज्यादा भी स्ट्रांग नहीं है और इस टाइम पे जॉन ने उसे केवल डूरॉक्सी और तुआनजी गैंग के लोगों को बेटर लाइफ जीने के लिए किया था। उसने कभी भी उसे आइकॉनिक या पावरफुल होने या पूरे ही एरिया पे कब्जा करने के बारे में कभी भी नहीं सोचा। तो चलो गाइस इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं पे एंड करेंगे और मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट एपिसोड पे, उसमें हम देखेंगे कि जियो यान को क्या क्या प्राइजेस मिलने वाले हैं। ओके तो bye bye three family. Hello three family, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो। अगर आप सभी लोग को बढ़िया।